स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BANKING CAREER पर। मेरा नाम उमेश यादव है। दोस्तों IBPS PO main exam 2019 में 30 नवंबर को कंडक्ट हुआ था। उसमें जो current affairs का क्वेश्चन पूछा हुआ था उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। आप में से जिन कैंडिडेट का प्री एग्जाम हो गया है आप लोग मेन के प्रिपरेशन में लग जाइए, और आप में से जितने सारे कैंडिडेट का प्री एग्जाम 10 और 11 अक्टूबर को है आप लोग अच्छे से प्री के लिए प्रिपरेशन कीजिए। आप सभी को पता चल गया है कि किस टाइप का एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, उसी के अनुसार से आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। अलग अलग सोर्सेज पर आपको free of cost memory based paper जो है अवेलेबल है, उसको जा करके आप अटेम्प्ट कर लीजिए, आप सबको उससे मदद मिलेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाइए, free of cost memory based paper का आपको लिंक दे दिया हूँ, उसको जा करके आप जरूर अटेम्प्ट कर लीजिएगा, आप सभी को उससे मदद मिलेगा। और इसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा आप मेहनत कीजिए, आप सभी का एग्जाम अच्छा जाएगा और आपका प्री क्वालिफाई होगा। अब बात करते हैं दोस्तों 2019 में जो एग्जाम हुआ था उसमें जो current affairs का क्वेश्चन पूछा हुआ था उसके बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कस करते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसको अच्छे से सुनिएगा, मैं जो बता रहा हूँ उसको आप ध्यान दीजिएगा। मैं आप सभी को हमेशा बताता हूँ कि ये अफेयर क्लाउड pdf जो है बेस्ट है। आप सभी को इस वीडियो से पता चल जाएगा कि अफेयर क्लाउड का pdf क्यों बेस्ट है, आप इसको ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग कौन से टॉपिक से किस, कितने क्वेश्चन पूछा हुआ था। current affairs से आपको 21 क्वेश्चन पूछा हुआ था, स्टैटिक जीके से आपको एक क्वेश्चन पूछा हुआ था, करंट बैंकिंग अवेयरनेस से 15 क्वेश्चन पूछा हुआ था और स्टैटिक बैंकिंग से आपको जो है स्टैटिक बैंकिंग अवेयरनेस से 3 क्वेश्चन पूछा हुआ था। यानी 40 क्वेश्चन आपको आता है, आपको पता है। इसमें से आपका टारगेट होना चाहिए कि 35 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। एक चीज़ और आपको ध्यान में रखना है कि जो करंट में जो न्यूज रहता है, बैंकिंग का हो गया या current affairs का जो इंपॉर्टेंट न्यूज होता है, वो आपके इंटरव्यू में भी जो है क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो आपको जो है current affairs के साथ साथ जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको आपको जो है इंटरव्यू के लिए भी आपको जो है प्रिपरेशन करना है। यानी आपको मेन के एग्जाम में भी काम आएगा और आपको जो है इंटरव्यू में भी काम आएगा, तो आपको अच्छे से इसके लिए प्रिपरेशन करना है। अब बात करते हैं दोस्तों, आप इसको जा करके क्वेश्चन को देखना। मैं आपको अफेयर क्लाउड का pdf बताता हूं कि आप उससे पढ़िए, आपके एग्जाम में अच्छे स्कोर होंगे। उसका आपके एग्जाम्पल आपके सामने है। जैसे ये क्वेश्चन फर्स्ट नंबर आपको पूछा हुआ है, इसमें जा करके आप देखिएगा, ये जो लिंक आपको दिया हुआ है इसको जा करके आप क्लिक करके देख लीजिएगा। 2019 में जो एग्जाम जो current affairs का क्वेश्चन था, किस डेट से क्वेश्चन पूछा हुआ था वो आपको पता चल जाएगा। जैसे आपको एग्जाम्पल के तौर पर देखिए, क्वेश्चन नंबर 7 जो है, how many country have sign the international solar alliance, यानी इंटरनेशनल सोलर अलियांस जो फ्रेमवर्क था, अक्टूबर में क्वेश्चन था, 2019 का अक्टूबर का क्वेश्चन था। उस समय तक कितने कंट्री ने जो है इंटरनेशनल सोलर अलियांस फ्रेमवर्क में जो है साइन किया था, तो 83 कंट्री जो है ये किया था। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा हुआ था। आप इसको जा करके इसका ये आपको लिंक जो दिया है उसको आप क्लिक करके आप देखिएगा। तो यहाँ पर देखिए थर्टी फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार टू थाउजेंड नाइनटीन का ये आपका क्वेश्चन है। ये जो आपका डेली का जो आपका क्विज आता है, क्वेश्चन आंसर का आता है, उसमें ये क्वेश्चन पूछा हुआ था, आप देख लीजिएगा। यहाँ पर 6 नंबर क्वेश्चन आप देखिएगा, तो ये 6 नंबर क्वेश्चन तो था, यानी सभी क्वेश्चन, यानी 2019 में जो एग्जाम हुआ था सभी क्वेश्चन जो आया था 40 में से 40 क्वेश्चन जो था ये अफेयर क्लाउड के pdf से ही आया था।
और दोस्तों मैं आपको इसलिए बताता हूँ, इससे मुझे कुछ फ़ायदा नहीं होता है। मैं आप सबको हमेशा current affairs को लेकर के मैं मोटिवेट करता हूँ, क्योंकि आप सबको पता है कि current affairs में आप जो है थोड़ा सा अगर आप अच्छे से मेहनत करते हो तो आप current affairs में अच्छे स्कोर कर सकते हो। और आपको पता है कि रीजनिंग और क्वांट जो है सभी बनाते हैं, लेकिन current affairs जो है बहुत सारे कैंडिडेट का उतना अच्छा नहीं होता है। तो आप सभी लोग जो है अच्छे से मेहनत कीजिए, current affairs पर ज़्यादा से ज़्यादा आपको मेहनत करना है, क्योंकि इससे आपको दो फायदा होगा। मेन के एग्जाम में भी आपको इसमें अच्छा स्कोर होगा और आप इंटरव्यू में भी काफ़ी अच्छे करोगे, तो दो फायदा होगा। अगर आपको पता है कि प्री एग्जाम जो है सिर्फ तो क्वालिफाइंग नेचर होता है, मेन में जो आपका स्कोर होता है, इंटरव्यू में जो आपका स्कोर होता है, उसी के बेसिस पर आपका सिलेक्शन होता है। तो I hope दोस्तों आप सभी को इस वीडियो से मदद मिला होगा, आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे। आप current affairs का ये सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप जा करके डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हूँ, आप उसको जा करके ले लीजिए। आपको डेफिनेटली जो है current affairs से आपको मदद मिलेगा, यानी अफेयर क्लाउड के pdf से आपको मदद मिलेगा। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है IBPS RRB PO main के लिए, क्लर्क मेन के लिए, ये लोग आपका सब्सक्रिप्शन जो लिए हैं उसी में आपको जो है एक अलग से एक सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको आपको प्रोवाइड करेंगे, तो उसमें भी आपको मदद मिलेगा। तो उसको जा कर के सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ। Thank you so much, God bless you all.